अस्सलाम वालेकुम and welcome to Usman Ali Fitness. हमारी बॉडी का एक स्ट्रेस हार्मोन है जिसे cortisol कहते हैं। इसके ऊपर मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं, काफ़ी इसको डिस्कस किया हुआ है, क्योंकि ये एक तो स्ट्रेस हार्मोन है, दूसरा ये फैट स्टोरेज हार्मोन है। यानी ये ना सिर्फ ये कि जब हम स्ट्रेस में होते हैं तो इसके लेवल्स बढ़ते हैं, बल्कि जब इसके लेवल्स बॉडी में बढ़ते हैं तो ये फैट बर्निंग से बॉडी को निकाल देता है, बल्कि हमारी बॉडी मज़ीद चर्बी जमा करने लग जाती है इसके ज़्यादा बड़े होने की वजह से। तो आ, आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे खाने बताऊंगा जिनको खाने से आप cortisol के लेवल्स को अपनी बॉडी में कम कर सकते हैं। इससे पहले आपको एक चीज़ समझने की ज़रूरत है कि हमारी बॉडी में दो तरह के नर्वस सिस्टम है, एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है, एक पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है। जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो बेसिकली हमारे, उसका मतलब ये है कि वो हमारे ब्रेन को सिग्नल्स पास करता है कि हमने किसी चीज़ के ऊपर रिएक्शन देना है या कोई एक्शन करना है या नींद से जागना है, कोई भी किसी किस्म का काम करना है, चाहे वो ब्रेन को सिग्नल जा रहा है कि ये काम करना है, चाहे हम फिजिकली कोई काम कर रहे हैं, उसको सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम कहते हैं। और दूसरा है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, जो इस सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के अगेंस्ट हमारी बॉडी को रिलैक्स कंडीशन में लेके आता है, काम कंडीशन में लेके आता है, ताकि बॉडी अपने बाकी की जो फंक्शंस हैं उनको सही तरह से कर सके, जैसे डाइजेशन है, यूरिनेशन वगैरह है। तो जिस वक्त हमारी बॉडी में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के लेवल्स ज़्यादा बढ़ते हैं तो इसका मतलब है cortisol बढ़ेगा, वो स्ट्रेस हार्मोन है और वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो जब आपको इन बेसिक्स का पता होगा तो आपको बड़ी आसानी से समझ आ जाएगी कि अभी cortisol आपका बढ़ा हुआ है या नहीं। क्लाइंट्स हमें ये कहते हैं कि हम रिजल्ट्स नहीं हमें मिलते, हम डाइट और एक्सरसाइज करते हैं और एक्सरसाइज तीन तीन चार चार घंटे करते हैं, रिजल्ट्स नहीं मिलते, तो हम उनको यही कहते हैं कि आपने अपनी बॉडी को मेंटली और फिजिकली स्ट्रेस में नहीं लेके आना, क्योंकि जब भी आप ये दोनों काम करेंगे तो आपकी बॉडी में cortisol बढ़ेगा, और cortisol बढ़ेगा तो जैसे मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि वो आपकी बॉडी से चर्बी को ख़त्म नहीं होने देगा बल्कि बढ़ाएगा। अब बॉडी डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकती कि mental stress क्या है या physical stress क्या है, इसलिए आपने ओवरऑल स्ट्रेस से बचना है। अब यहाँ पे लोग अगर ये कहें कि हम physical stress से तो चलें बच जाएं, हम एक्सरसाइज कम कर लें या बहुत ज़्यादा अपनी बॉडी को ना थकाएं, mental stress से कैसे बचेंगे? तो mental stress से ऑब्वियसली बहुत सी बातें जो हमें <clears throat> मेंटली स्ट्रेस करती हैं, लेकिन उसके अलावा हमारी डाइट, उसका एक इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट आता है जिससे हमारा cortisol बढ़ता है। हमारी बॉडी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को ज़्यादा एक्टिवेट करती है, तो जब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ज़्यादा एक्टिवेट होगा तो आपको mental stress आएगा। अब ज़रूरी नहीं उसके लिए आपको कोई परेशानी या टेंशन होगी तो आपका mental stress बढ़ेगा। और सबसे वर्स्ट जो डाइट है जो हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बढ़ाती है वो आपकी शुगर्स हैं और कार्ब्स हैं। तो शुगर्स और कार्ब्स जब हम लेते हैं तो हमारी बॉडी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को बढ़ाती है और उसके अगेंस्ट cortisol बढ़ता है। और फिजिकल का मैंने आपको बता दिया कि physical stress उस वक्त होगा जब हम बहुत ज़्यादा ओवरडू करेंगे, एक्सरसाइज बहुत लंबी तीन तीन चार चार घंटे की एक्सरसाइज हो रही है, पसीने निकाल रहे हैं, थका रहे हैं अपने आप को कि जी इससे हमारा fat loss होगा, और नहीं होता fat loss. तो अगर अब हम बात करें कि वो खाने कौन से हैं, देखें आपको सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को कम करने के लिए पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को बढ़ाना है। अब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को बढ़ाने के लिए आपको Choline चाहिए। अब Choline किस खाने से मिलेगी? अंडों की जर्दी से मिलेगी आपको। इसलिए जो लोग कहते हैं कि अंडे की जर्दी हेल्दी नहीं होती, भाई ऐसी बात नहीं है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है और उससे आपको Choline मिलेगा, वो आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम बढ़ाएगा, तो इसलिए अंडे खाएं। इसके अलावा जो कलेजी है, जो जितना भी Organ Meat है, जो उसके अंदर आपको Choline मिलेगी। तो आपने अपनी डाइट में Organ मीट्स को लेके आना है और अंडों को लेके आना है cortisol को कम करने के लिए। फिर आपको विटामिन B12 बहुत ज़रूरी है, ये चाहिए। ये आपको मिलेगा जितने भी Animal Products हैं, चाहे Fish है, चिकन है, बीफ, मटन है, एग्स हैं, इन सबसे आपको विटामिन B12 मिलेगा। तो अगर आप सिर्फ अंडा खा रहे हैं तो उससे आपको Choline भी मिल रही है, उससे आपको विटामिन B12 भी मिल रहा है। फिर आपको Vitamin D चाहिए तीसरे नंबर पे। <clears throat> Vitamin D एक हार्मोन है, उसको आप एक तरह से विटामिन मत समझें, बहुत से उसके फंक्शन हैं हमारी बॉडी में और इसके ऊपर भी वीडियोस बनाई हुई हैं, हम तो इवन अपने डाइट प्लान में भी रिकमेंड करते हैं। तो Vitamin D आपको सप्लीमेंट्स उसके मार्केट से मिल जाएंगे, B12 के भी सप्लीमेंट्स मिल जाएंगे। खानों में आपको कहाँ से मिलेगा? वो आपको अंडों से मिलेगा, Fish से मिलेगा, Red Meat से मिलेगा, तो Liver से मिलेगा, कलेजी से मिलेगा। तो आपने इन चीज़ों को भी अपनी डाइट में रखना है। उसके बावजूद भी हमारी रिक्वायरमेंट वैसे पूरी नहीं होती, इसलिए हम 5000 इंटरनेशनल यूनिट्स रिकमेंड करते हैं अपने क्लाइंट्स को डाइट प्लान के साथ ही वो आपने लेना है, क्योंकि डेली बेसिस पे Vitamin D use हो रहा है। और जिस वक्त आपका सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से cortisol बढ़ता है तो Vitamin D कम भी होता है, क्योंकि वो सप्रेस करता है, हमारी बॉडी से ख़त्म करता है Vitamin D को। तो इसलिए आपको इन सप्लीमेंट्स को लेना ताकि आप अपने cortisol के लेवल्स को कम कर सकें। चौथे नंबर पे है Probiotics. इसके सप्लीमेंट्स आपको मिल जाएंगे खानों में, ये आपको दही से मिल जाएगा, कॉटेज Cheese से मिल जाएगा और इसके अलावा आपको सप्लीमेंट्स मार्केट से Probiotics के मिल जाएंगे। Green Olives जो हैं उससे भी आपको ये मिल जाएगा जो Probiotics हैं। और पांचवें नंबर पे है आपका Pottasium and Magnesium. ये सप्लीमेंट्स भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन नेचुरल आप डाइट से कैसे लेंगे? ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स के साथ। तो जिस वक्त हम डाइट प्लान देते हैं तो उसमें हम कहते हैं कि आपको सब्जियां खानी है और उसमें ये ग्रीन वेजिटेबल्स खानी है, तो इससे आपको Potassium and Magnesium मिलेगा। क्योंकि जैसे Vitamin D कम होता है वैसे ही जब cortisol बढ़ता है तो आपके Pottasium और Magnesium भी बॉडी से कम होते हैं, और ये जब पूरे होंगे तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम बेहतर होगा और उसके अगेंस्ट आपका cortisol कम हो जाएगा। तो ये थे पांच खाने। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा हुआ होगा, आपका नॉलेज बढ़ेगा, cortisol को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी, क्योंकि जैसे cortisol को कंट्रोल करेंगे वजन कम होना शुरू हो जाएगा, यानी चर्बी कम होना शुरू हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक कर दें, पसंद आई है तो शेयर कर दें, बाकी लोगों का फ़ायदा हो जाए। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ हाजिर होऊंगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।